Hello guys, welcome back to our YouTube channel agriculture and GK. Myself Anjali Namdev और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Veer Chandra Singh Garhwali Uttarakhand University of Horticulture and Forestry, Uttarakhand University of Horticulture and Forestry MSc Agriculture Entrance Exam previous year paper 2018 का हम इसको डिस्कस करेंगे। सो, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। इसके अलावा आपने यदि अभी अभी तक हमारे एप्लीकेशन एग्रीकल्चर एंड जीके को डाउनलोड नहीं किया है तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जो हमारा था lecture. So question number one is wheat is a. तो जो वीट है वो सी थ्री प्लांट है। अब सी थ्री प्लांट्स क्या होते हैं, जिनमें सम इंपॉर्टेंट, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्सेज क्या होता है, कैलोरीज का होता है, ठीक है। जैसे वीट हो गया है ना, तो ये क्या है आपका सी थ्री प्लांट है। Mean, median and mode is equal in. So जो मीन, मीडियन और मोड, ये स्टैटिस्टिक्स का है क्वेश्चन। तो ये क्या होता है, ये इक्वल होते हैं किसके, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के। जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से हमको एवरेज निकालना, मीन निकालना, मीडियन निकालना, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के इक्वल है, है ना। Inflorescence of jowar is called, तो इन्फ्लोरेसेंस, तो ज्वार के इन्फ्लोरेसेंस को, सॉर्गम के इन्फ्लोरेसेंस को हम क्या बोलते हैं, पैनिकल बोलते हैं। तो ज्वार का हम देखेंगे जो सॉर्गम है, इसका बोटेनिकल नेम क्या होता है, सॉर्गम बाइकलर। इसे हम किंग ऑफ कोर्स मिलेट भी बोलते हैं। नेक्स्ट है Gromor S C U and C D U are the. तो हम आपको बता दें स्लो रिलीज फर्टिलाइज़र क्या होते हैं। ये स्लो रिलीज फर्टिलाइजर्स है। अब ये फर्टिलाइज़र क्या होता है, ये क्या होता है, एक स्टेडी सप्लाई करते हैं प्लांट न्यूट्रिएंट्स पूरे पीरियड ऑफ टाइम तक के लिए, है ना। तो इन्हें बोल देंगे हम लोग slow slow release fertilizer. S C U, Gromor तो ठीक है, एस सी यू क्या है, sulphur coated urea. C D U is crotonylene diurea, ठीक है। ये क्या है, स्लो रिलीज फर्टिलाइजर है। फिर नेक्स्ट आपका आता है law of tolerance was introduced by. जो लॉ ऑफ टॉलरेंस है वो किससे दिया था, वो इंट्रोड्यूस किया था सेल्फोर्ड ने। इनका जो पूरा नाम की बात करें विक्टर अर्नेस्ट सेल्फोर्ड है, तो वी ई सेल्फोर्ड भी हम इसे बोल सकते हैं।
सो, जो लॉ ऑफ टॉलरेंस है वो ये कहा गया था कि किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो सक्सेस है वो बेस करता है किस पे, एक कॉम्प्लेक्स सेट ऑफ कंडीशन में, या बोल सकते हो हर ऑर्गेनिज्म में मिनिमम, मैक्सिमम और ऑप्टिमम एनवायरमेंटल फैक्टर्स होते हैं। ये कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर्स क्या करता है, उसका सक्सेस को डिटरमाइन करता है। नेक्स्ट है एंड प्रोडक्ट ऑफ ग्लाइकोलाइसिस is. तो glycolysis is the process by which one molecule of glucose is converted into two molecules of pyruvate. तो जो इसका एंड प्रोडक्ट होता है वो क्या होता है, पायरुवेट होता है। डिफाइन लिथोफाइट्स। लिथोफाइट्स को आप डिफाइन करो, डायरेक्ट डेफिनेशन पूछिए। The plant grows is rock surface surfaces are called lithophytes. मतलब कि जो प्लांट कहाँ पे ग्रो होते हैं, रॉक सर्फेसेस से, उसको हम क्या बोल देते हैं, लिथोफाइट्स। अब बात करें ड्यूरिंग ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है, ग्लाइकोलाइसिस के दौरान पे जो नेट गेन एटीपी होता है वो कितने होते हैं, वो होते हैं टू।
फिर आता है कि ऑल्सिन, सॉरी नेक्स्ट है जो है phosphorus is extracted by Olsen method. तो जो फॉस्फोरस है वो एक्सट्रैक्ट मतलब निकाला जाता है किससे, ऑल्सिन मेथड से। अब ऑल्सिन मेथड क्या है, तो हम क्या करते हैं, जो फॉस्फेट है, ठीक है, सॉइल से हम क्या करते हैं, फॉस्फेट को निकालना, एक्सट्रैक्ट करना ऑल्सिन मेथड से। इसमें क्या करते हैं, 0.5 एन जो है, ठीक है, उसको हम सोडियम बाइकार्बोनेट सॉल्यूशन में हम एडजस्ट करते हैं कितने पीएच तक का, 8.5 तक का। अब ऑल्सिन मेथड में जो इंडिकेटर यूज़ होता है वो होता है सॉइल फर्टिलेटर, फर्टिलिटी इंडिकेटर हम इसमें यूज़ करते हैं फॉस्फोरस को एक्सट्रैक्ट करने के लिए। नेक्स्ट जो है correlation between price and demand of a commodity. तो हम बताना है कि जो रिलेशन है किसके बीच में, प्राइस और डिमांड, ठीक है। आप प्राइस और डिमांड से आप समझ रहे हो कि जब डिमांड ज़्यादा होती है तो प्राइस कम होता है, और जब डिमांड कम होती है तो प्राइस क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है। तो इनमें आपको क्या दिख रहा है, इसमें निगेटिव दिख रहा है ना कि कोरिलेशन निगेटिव है। That means यदि प्राइस बढ़ रहा है तो डिमांड कम हो रही है, और डिमांड ज़्यादा हो रही है तो प्राइस कम हो रहा है, तो ये निगेटिव हो गया। Partial limit of partial correlation coefficient is minus one to plus one, इसका पार्शियल कोरिलेशन कोफिशिएंट होता है। For reclamation of saline and alkaline soil. अब देखो सलाइन और एल्कलाइन सॉइल ये होती है जिनमें हम क्या कर सकते हैं, वहाँ पे सॉइल कल्टीवेटेड एरिया के लिए नहीं होती हैं। अब हम उनको कल्टीवेट, कल्टीवेटेड लैंड बनाने के लिए हम उसमें जिप्सम और पायराइट का हम क्या करते हैं, रिक्लेमेशन के लिए यूज़ करते हैं। नेक्स्ट जो है the term ecosystem was coined by. तो जो इकोसिस्टम टर्म है वो किसके द्वारा दिया गया था, ए जी टांसले ने। कब दिया था, 1935 में। What is parthenocarpy? Parthenocarpy क्या है कि फ्रूट का डेवलपमेंट होना विदाउट फर्टिलाइजेशन, बिना फर्टिलाइजर के development of the fruit is called parthenocarpy. Development of embryo without fertilization is called. अब देखो, अब बोल रहे हैं एम्ब्रियो, फ्रूट का तो डेवलपमेंट हो गया, लेकिन अब एम्ब्रियो का डेवलपमेंट होना बिना फर्टिलाइजेशन के, उसे हम बोल देते हैं एपोमिक्सिस हम कहते हैं। नेक्स्ट है relative humidity is measured by. तो साइकोमीटर के थ्रू हम रिलेटिव ह्यूमिडिटी को मेजर किया जाता है। Father of Indian palaeobotany is, तो इंडियन पेल बॉटनी के जो फादर हैं, या आप बात करो फादर ऑफ पेल बॉटनी तो वो है बीरबल साहनी है। The weed use for ornamental purpose is, so अब बात करें इधर पे क्या बोले आपको, यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो, अ, क्या बोल रहे हैं, जो वीड है, वीड क्या होते हैं, अनवांटेड प्लांट्स, हम तो उनको हटा देते हैं, लेकिन ऑर्नामेंटल पर्पस के लिए जो हम लोग साज सजावट के लिए यूज़ करते हैं वो है लेंटाना कैमरा। नेक्स्ट है core component of chlorophyll is. अब कोर, कोर कंपोनेंट क्या है ना, तो क्लोरोफिल का कोर कंपोनेंट तो आपको पहले तो बात तो इसका फॉर्मूला पता है C fifty five H seventy two है ना, एच सेवेंटी टू, then है O five N four M G. तो इसका जो कोर कंपोनेंट है वो है एम जी, ठीक है। इसका बहुत इंपॉर्टेंट जो मेन कंपोनेंट है क्लोरोफिल का वो है मैग्नीशियम।
Soybean is sown. अब सोयाबीन कहाँ पे कितनी डेप्थ में सो सोइंग की जाती है उसकी? 3 सेंटीमीटर ना। तो जो सोयाबीन का बोटेनिकल नेम क्या हो गया? ग्लाइसिन मैक्स। चाइना इसका ओरिजिन है। इसे हम क्या बोलते हैं? पुअर मेंस मीट भी बोलते हैं। प्रोमिनेंट सॉइल ऑफ इंडिया, तो ये क्या है? प्रोमिनेंट सॉइल ऑफ इंडिया है वो है एल्यूवियल सॉइल, जो कि 43% एरिया में इसमें पाई जाती है alluvial soil. Hmm chiasma is seen during diplotene sub phase. तो देखो क्याज्मा हमको कब दिखाई देता है? क्याज्मा जो होता है वो क्या होना? क्रॉसिंग ओवर होना। तो इसको डिप्लोटीन सब फेज में हमको ये दिखाई देता है। Current method use for control of bollworm in BT in cotton is. तो देखो तो जो करंट मेथड है ना, करंट मेथड क्या बोल सकते हैं, यूज़ किया जाता है किसमें? कंट्रोल, बॉलवर्म के कंट्रोल के लिए कॉटन में, वो है BT transgenic cotton produced.
Next हम बात करेंगे फोटो रेस्पिरेशन अकर्स इन। जो फोटो रेस्पिरेशन होता है वो कहाँ पे होता है? वो होता है क्लोरोप्लास्ट में। Water use efficiency is highest in which plants. तो जो सबसे ज़्यादा वाटर हाई, हाईएस्ट प्लांट में होती है किसमें? कैम प्लांट्स में। कैम प्लांट्स, ठीक है, क्रेसुलेशन, एसिड मेटाबॉलिज्म। अब इसमें कौन कौन से प्लांट्स आते हैं? इसमें आते हैं ऑर्किड्स, कैक्टस, जेड प्लांट, ये सब आते हैं। तो ये क्या होते हैं, इनकी जो वाटर यूज एफिशिएंसी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है।
Chromosomal theory of inheritance was proposed by. जो क्रोमोसोमल थ्योरी है वो किसने प्रपोज की थी? वो की थी यहाँ पे जो है वो किया गया था सटन एंड बॉबेरी के द्वारा। तो ये इनहेरिटेंस क्या है? ये इनहेरिटेंस की एक थ्योरी है जहाँ पे क्रोमोसोम जो होते हैं क्या होते हैं, जेनेटिक हेरिडिटी के वेहिकल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे सो वो है the price fix by government is called. जो प्राइस फिक्स किया जा फिक्स किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा उसे बोलते हैं मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी, और इसे फॉर्मुलेटेड किया जाता है सीपीए सीएसीपी के द्वारा। ये इसके लिए कितनी क्रॉप्स के लिए दिया जाता है? टोटल 28 क्रॉप्स के लिए इसे दिया जाता है। The present farming system of India has become market oriented. जो जो आज की फार्मिंग सिस्टम इंडिया का वो क्या ऐसा है, मार्केट ओरिएंटेड है। Which chemical is mostly use for breaking tuber dormancy in potato? Thiourea. तो जो सबसे ज़्यादा आप बोल सकते हो केमिकल किसका यूज़ करते हैं ब्रेकिंग ट्यूबर जो डोरमेंसी है नहीं, क्या हो जाता है सीड कभी कभी डोरमेंट स्टेज में रहता है तो वो जर्मिनेशन नहीं कर पाता, तो वो क्या हो जाएगा, थायोयूरिया है जिसका हम यूज़ करके उसकी डोरमेंसी को ब्रेक करते हैं। नेक्स्ट जो है the term was harvesting, water harvesting was first time use by. तो देखो वाटर हार्वेस्टिंग क्या है, जो हमारा रेन वाटर रेन वाटर होता है उसको कलेक्ट कलेक्शन करना और फर्दर फर्दर फ्यूचर के लिए क्या करना, उसको सेव करना, वाटर हार्वेस्टिंग कहलाता है। तो ये सबसे पहले किसने यूज़ किया था, ये किया गया था first time use by Mayer के द्वारा। The first commercial hybrid cotton of world is, H four. तो जो कमर्शियल हाइब्रिड कॉटन है सबसे वर्ल्ड में, तो वो है एच फोर, जो कि इंडिया में डेवलप की गई थी। इसे डेवलप किसने किया था? इसे किया था सी टी पटेल ने। नेक्स्ट बात करें international day for biological diversity. जो इंटरनेशनल डे है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के लिए है वो कब मनाया जाता है? बाईस मई को। मेजरिंग ऑफ हाइट्स, ठीक है, वन बाय क्लाइनोमीटर के द्वारा हाइट को मेजर किया जाता है प्लांट्स की। Number of electrons for conversion of nitrate to ammonia is sixteen. तो जो इलेक्ट्रॉन्स की ज़रूरत पड़ती है कन्वर्जन करने के लिए नाइट्रेट से अमोनिया में, तो वो हो जाता है, अ, sixteen. Bangalore is also known as, तो जो गार्डन सिटी के नाम से किसे बोलते हैं? बैंगलोर को बोला जाता है। Origin of potato is Peru, South America में इसका ओरिजिन है, आपको पता है, ठीक है। इसका जो क्या बोल सकते हो आप, जो सोलेनम ट्यूबरोसम इसका बोटेनिकल नेम है। डॉर्मेंसी ब्रेकिंग हार्मोन, जो डॉर्मेंसी को ब्रेक करता है वो हार्मोन का बात कर रहे हैं। हार्मोन, हार्मोन कौन सा हो जाएगा? साइटोकाइनिन जो है वो एक हार्मोन, डॉ-, डॉर्मेंसी ब्रेकिंग हार्मोन है। Element involve in energy transfer and storage in plant is, तो क्या हो जाएगा? फॉस्फोरस। तो देखो सबसे एलिमेंट कौन सा हो गया जो एनर्जी को ट्रांसफर करता है, स्टोरेज करता है प्लांट्स में, वो क्या हो गया? फॉस्फोरस हो गया। अब पोटेशियम क्या होता है? पोटेशियम का वर्क होता है ट्रांसलोकेशन करना, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा fruit ripening hormone is, जो फ्रूट राइपनिंग हार्मोन है वो क्या है? मतलब ठीक है, वो है ethylene. Which is the antidote of insect poisoning. Atropine जो एट्रोपाइन है वो क्या है? एंटीडोट है इंसेक्ट पॉइजनिंग का। Minimum support price is formulated by, तो जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो फिक्स तो गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है, लेकिन फॉर्मुलेटेड किसके द्वारा है? सी ए सी पी के द्वारा। और टोटल ट्वेंटी एट क्रॉप्स में दिया गया, ये मैंने आपको बताया था। लग्जरी कंजम्पशन ऑफ और मैक्सिमम अपटेक न्यूट्रिएंट is, तो हमने अभी आपको अभी अभी बताया कि जो ट्रांसलोकेशन का काम होता है वो कौन करता है? पोटेशियम करता है। तो लग्जरी कंजम्पशन और मैक्सिमम अपटेक कौन सा न्यूट्रिएंट करता है? वो पोटेशियम करता है। Crop canopy temperature is measured by infrared thermometer. So जो क्रॉप कैनोपी टेम्परेचर है वो किसके द्वारा मेजर किया जाता है? वो इंफ्रारेड थर्मोमीटर के द्वारा मेजर किया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है secondary plant nutrient are. Secondary plant, देखो अब प्लांट न्यूट्रिएंट तो हमें एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स पता है सेवनटीन होते हैं, इनमें से भी क्या होते हैं, एक मैक्रो होते हैं और माइक्रो होते हैं। अब मैक्रो में भी दो होते हैं, मैक्रो में क्या होते हैं, ये दो होते हैं, प्राइमरी और सेकेंडरी। तो प्राइमरी में जो होते हैं वो एन पी के होते हैं और जो सेकेंडरी में होते हैं वो कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर होते हैं। अब माइक्रो में बाकी बचे हुए जो एलिमेंट्स आते हैं वो किस में आ जाते हैं, माइक्रो में आते हैं, माइक्रो एलिमेंट्स में, माइक्रो न्यूट्रिएंट में। अब बात करें हलिंग परसेंटेज और इन राइस ए सिक्सटी फाइव परसेंट है। अब हलिंग परसेंटेज कैसे निकालते हैं? हलिंग परसेंटेज को निकालने के लिए हम लोग वेट ऑफ हस्क राइस, जो हस्क हस्क राइस होता है उसका weight upon D husk rice का वेट इंटू हंड्रेड कर देते हैं, तो हमें क्या हो जाता है, इस पर हलिंग परसेंटेज निकल आता है जो कि सिक्सटी फाइव परसेंट होता है। अब मिलिंग परसेंट की बात करें राइस में तो वो होता है fifty to fifty five percent.
Inflorescence of sugar cane, जो सेकेरम ऑफिशिनेरम है इसका जो इन्फ्लोरेसेंस होता है एरो, एरो है ना, एरो होता है इसका inflorescence. Shedding of plants part is due to, जो प्लांट पार्ट में सेडिंग होती है वो उसका प्लांट पार्ट में, ठीक है, किसके कारण होती है, वो होती है A B abscisic acid hormone के द्वारा। First hybrid in the world of red gram, मतलब रेड ग्राम मतलब पिजन पी, इसका बोटेनिकल नेम क्या हो गया, किजनस किजान। इसकी जो फर्स्ट हाइब्रिड है वो आई सी पी एच एट है, ठीक है। आई सी पी एच एट को कहाँ से डेवलप किया गया था, इक्रीसेट हैदराबाद से। उन्नीस सौ इक्यानवे में इसको जेनेटिक मेल स्टरिलिटी का यूज़ करके आई सी पी एच एट जो हाइब्रिड वेराइटी है इसको डेवलप किया गया था। Most preferable soil structure for agriculture grain is, तो जो हमारे कल्टीवेशन के लिए जो सबसे ज़्यादा स्ट्रक्चर फेवरेबल जो है प्रेफरेबल है वो है ग्रेनुलर और क्रम्बी। टैक्सोनॉमिकली ऑर्गेनिक सॉइल आर, जो टैक्सोनॉमिकली ऑर्गेनिक सॉइल्स है वो क्या है, हिस्टोसोल्स है। Which soil is most suitable for dry land agriculture, तो बता रहे कि ड्राई लैंड एग्रीकल्चर के लिए, ड्राई लैंड फार्मिंग के लिए जो मोस्ट सुटेबल क्रॉप, अ, सॉइल है वो कौन सी है, वो है ब्लैक सॉइल है। So first man made cereal is, so आप सभी जानते हैं कि जो first man made cereal crop है वो कौन सी है, ट्रीटिकेल, जो कि वीट और राई के क्रॉस से मिलके बनी हुई है। Dead heart and white ear disease is related to, जो किससे रिलेटेड है, ये राइस से रिलेटेड है। I B P G R is situated at, तो आई बी पी जी आर मतलब international board for plant genetic research, ये कहाँ पे सिचुएटेड है, ये इटली और रोम में सिचुएटेड है। India share in the first production in the world is ten percent, तो बता रहे कि जो इंडिया का शेयर है फ्रूट प्रोडक्शन में, फ्रूट प्रोडक्शन में वर्ल्ड में वो कितना है, टेन परसेंट है। What is relay cropping, relay cropping क्या है, हम लोग जब, अ, second crop sown before harvesting of first crop, मतलब हमने कोई क्रॉप लगाई उसको हार्वेस्ट नहीं किया, उसके पहले ही हमने दूसरी क्रॉप को क्या कर दी, उसकी सोइंग कर दी, that is relay cropping. Next जो है measurement of sunlight intensity is expressed in, तो जो मेजरमेंट है सनलाइट इंटेंसिटी को एक्सप्रेस किया जाता है लक्स यूनिट्स में, ओल्ड और आइंस्टीन जो है वो एक नई न्यू यूनिट है, ठीक है। In water logged air it's gas found in abundant, तो जो आप बता सकते हो बहुत अच्छे से कि जो वाटर लॉक्ड, अ, कंडीशन में कौन सी गैस है बहुत ज़्यादा रहती है, अबंडेंट रहती है, वो मीथेन गैस। तो हम बोलते हैं कि जो राइस फील्ड में कौन सी गैस रहती है, तो आप सभी अभी सभी को पता रहता है कि इसमें मीथेन गैस सबसे ज़्यादा रहती है, ठीक है। Curing process is related to the crop, tobacco and tea से रिलेटेड है curing process. The book nature and properties of soil is written by N C Brady ने इस इस बुक को लिखा था, nature and properties of soil को। Chemical use for delinting of cottons, अब डीलिंटिंग क्या होता है, जो process of removal of fuzz from the seed cotton is, ठीक है। आप क्या बोल रहे हैं कि क्या होता है, जो हम फज होता है ना कॉटन सीड कोट, ठीक है, कॉटन में, तो उससे हम क्या करते हैं, फज को रिमूव कर देते हैं, उसे हम डीलिंटिंग बोलते हैं। अब इसके लिए कौन सा केमिकल यूज़ करते हैं, वो करते हैं हम लोग सल्फ्यूरिक एसिड का यूज़ करते हैं। Maximum nitrogen loss in
Rice crop is due to denitrification के द्वारा इसमें क्या होता है, मैक्सिमम नाइट्रोजन लॉस होता है। Wind velocity can be measured by, so wind velocity कैसे मेजर की जाती है, एनीमोमीटर से। क्वीन ऑफ स्पाइसेस इज, तो क्वीन ऑफ जो मसालों की रानी है वो क्या है, कार्डेमम है, इलायची। और हम बात करें king of spices is black pepper, काली मिर्च है, किंग है। Buckwheat is called pseudo cereal के नाम से बकवीट को जाना जाता है। Very dangerous disease of sugar cane is red rot, है ना। Red rot of sugar cane is cause by Glomerella, ठीक है, ट्यूकोमेंसिस इज कॉजल ऑर्गेनिज्म है इसका, फंगल, ठीक है, फंगल के द्वारा होती है। World special staple food is, जो वर्ल्ड का स्टेपल फूड है वो क्या है, राइस है। फाइबर ऑफ कॉटन कंटेन, जो कॉटन का फाइबर कंटेन करता है क्या है, cellulose. Movement from higher concentration to lower concentration, so जब भी हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन में जब मूवमेंट होता है तो उसे क्या बोलते हैं, उसे डिफ्यूजन के नाम से जाना जाता है। Gold of America is known as soybean, जिसे हम लोग पुअर मीन्स मीट भी बोलते हैं। और क्या हो सकता है, ये ग्लाइसिन मैक्स इसका बोटेनिकल नेम है। Formula of net capital ratio है, सो नेट कैपिटल रेशियो का फॉर्मूला है वो है total assets upon total liabilities. Theory of evolution was given by Charles Darwin के द्वारा क्या होती है, थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन दी गई है। Which Indian scientist shared world food prize for miracle maize, किस साइंटिस्ट को, इंडियन साइंटिस्ट को वर्ल्ड फूड प्राइज मिला था मिरेकल मेज के लिए, वो है डॉक्टर सुरेंद्र के बसल, ठीक है। I C A R day is celebrated on, तो आप सभी को पता है आई सी ए आर डे जो है वो सेलिब्रेट कब किया जाता है, 16 जुलाई को। Light red carnation represent to admiration. Next है एनोवा, एनोवा टेबल जो stands for analysis of variance के लिए, इसको एनालाइज के लिए एनोवा टेबल का यूज़ करते हैं। Formula of harvest index is, जो हार्वेस्ट इंडेक्स का जो फॉर्मूला है वो क्या है, economical yield upon biological yield into 100। तो हार्वेस्ट इंडेक्स हम निकालने के लिए क्या फॉर्मूला का यूज़ करते हैं, इकोनॉमिकल यील्ड जो है और बायोलॉजिकल यील्ड, ठीक है, जो बायोलॉजिकल यील्ड है चाफ को मिला के ना इंटू 100 कर देते हैं। RBI Reserve Bank of India was establish in 1935 को ये एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। हु डिस्कवर्ड विटामिन, विटामिन को किसने डिस्कवर किया था, फंक ने डिस्कवर किया था। रेगोर सॉइल रिफर्स टू, जो रेगोर सॉइल है उसे हम ब्लैक सॉइल भी बोलते हैं, आप सभी को पता है जो ब्लैक सॉइल है वो किस ऑर्डर से आता है, बट्टी सोल ऑर्डर से आता है ना। नेक्स्ट है biological active from form of glucose is, जो बायोलॉजिकल एक्टिव फॉर्म है ग्लूकोज का वो है डी फॉर्म स्ट्रक्चर में है। नेक्स्ट है लॉजिंग प्रिवेंटर इज, जो लॉजिंग मतलब लॉजिंग क्या होता है, जो खड़ी फसल होती है वो क्या हो जाती है, गिर जाती है, लॉजिंग हो जाता है। तो ये जो रोकने के लिए हम किस केमिकल का यूज़ करते हैं, साइकोसिल का हम यूज़ करते हैं।
F A O was started in, ये कब से स्टार्ट हुआ था? 1948 से। Which design is use when fertility gradient is in two direction. जब भी फर्टिलिटी ग्रेडियंट क्या होते हैं, दो डायरेक्शन में होते हैं, उसके लिए हम लोग एल एस डी का यूज़ हम करते हैं। इंटरनेशनल पेस्ट इज, ठीक है, सिस्टोसर्का ग्रेगेरिया। इंटरनेशनल पेस्ट के नाम से जाना जाने वाला जो इंसेक्ट पेस्ट है वो है Schistocerca gregaria. Bhoodan movement is was started in 1951 से स्टार्ट किया गया था। Cooperative movement was started by F Nicol Nicholas in 1904 में कोऑपरेटिव मूवमेंट को स्टार्ट किया गया था, सहकारी आंदोलन। Flat square symptom are seen in cotton due to spotted bollworm. तो जो फ्लैट लाइक स्क्वायर सिम्टम्स हमको कॉटन में दिखाई देने लगते हैं वो स्पॉटेड बॉलवर्म के द्वारा दिखाई देते हैं। Can calcium ammonium is a neutral fertiliser है, कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट, इसे किसान खाद भी बोलते हैं, आपको पता है। Root promoting hormone is, root promoting, ठीक है, रूट प्रमोटिंग हार्मोन कौन सा है? I B A, indole butyric acid. Ooze test is done for detecting, जो ऊस टेस्ट करते हैं किसके डिटेक्टिंग के लिए करते हैं हम लोग? बैक्टीरिया के डिटेक्टिंग के लिए करते हैं। First product of urea hydrolysis is ammonium carbamate. NABARD, ठीक है, नाबार्ड जो सेटअप किया गया था on the recommendation, recommendation of Siva Raman committee, Narasimha committee के द्वारा इसको क्या किया गया था, इसको रिकमेंडेशन से नाबार्ड का सेटअप किया गया था 1982 को। नेक्स्ट है the trade name of B H C का जो ट्रेड नेम है वो है ग्रामिक्सोन है। Who discovered mitochondria? Mitochondria is also known as power house of cell. C Benda ने इसको डिस्कवर किया था, अठारह सौ संतानवे में किया था इसको डिस्कवर। बीटी कॉटन, ठीक है, Bacillus thuringiensis cotton was discovered in, कभी इसको डिस्कवर किया गया था? इसे डिस्कवर किया गया था, अ, 1901 जापान बाय इस्टावा के द्वारा इसको डिस्कवर किया गया था। नेक्स्ट है the term cytokinin was proposed by, तो जो साइटोकाइनिन है वो किसने प्रपोज किया था? इसे प्रपोज्ड किया गया था, अ, वेट, लिथियम के द्वारा 1963 में। काइनेटिन एंड जियाटिन आर, तो जो काइनेटिन है और जियाटिन है वो क्या है? साइटोकाइनिन्स है। साइटोकाइनिन्स का भी पता है मैंने कि किसके द्वारा प्रपोज किया गया था, ये लिथियम के द्वारा। फोटोसिंथेसिस इज एन, तो जो फोटोसिंथेसिस होती है ना, प्रकाश संश्लेषण, वो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन प्रोसेस है। Largest importer of cut flower in the world is Germany. आपको पता है gibberellin is was discovered for the first time use by, gibberellin जो है डिस्कवर किया गया था सबसे पहले किसके द्वारा यूज किया गया था? कुरोसावा के द्वारा। Water soluble vitamin is B and C, vitamin B and C जो है वाटर सॉल्युबल विटामिन है, जिसमें से विटामिन सी इज, आपको ऑप्शन दिया रहेगा वहाँ पे आपको टिक करने हैं।
Green house effect is also known as global warming, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग के नाम से इसको फिर से जाना जाता है ग्रीन हाउस इफेक्ट को। फिर है वेम। वेम क्या है? बस्कुलर आर्बस्कुलर माइक्रोराइजा जो है एक्ट एज सिम्बायोटिक एसोसिएशन की तरह वर्क करता है। अब सिम्बायोटिक एसोसिएशन क्या होता है? एसोसिएशन जब दो दो स्पीसीज के बीच में होते हैं उसे क्या बोल देते हैं हम लोग? Symbiotic association. LEISA stands for less external input sustainable agriculture. Blue revolution in India was started during, तो जो ब्लू रेवोल्यूशन है इंडिया में स्टार्ट कब से किया गया था? फिफ्थ प्ला फिफ्थ फाइव प्लान ईयर प्लान 1970 से इसको स्टार्ट किया गया था।
ब्लू रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है? फिश से रिलेटेड है जो ब्लू रेवोल्यूशन है। Who discovered pH concept? pH concept किसने डिस्कवर किया था? सोरेनसन ने पीएच को डिस्कवर किया था। सो, आप यहाँ पे हमारे जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट होते हैं। I hope so आप।